तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो। अगर इस वाले क्वेश्चन को तुम देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है बेसिकली, अगर इस क्वेश्चन को मैं देखूंगा कि ये यूनिफॉर्म सर्कुलर डिस्क है जो 0.2 metre plus uniform magnetic field, यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड की यहाँ से बी की वैल्यू दिया हुआ है और ये जो चीज़ है वो रेडियस है अपना, ठीक है ना, this is the radius in such way that axis make angle 60 degree with magnetic field. मतलब जो डिस्क है उसका जो एक्सिस है मैग्नेटिक फील्ड के साथ 60 डिग्री पर है। तो अगर अपना डिस्क ऐसे है, अपना डिस्क ये है, अपना disc, this is the disc, तो इसके साथ आ, जो एक्सिस है डिस्क की एक्सिस ऐसे है, this is the area vector, तो मैग्नेटिक फील्ड इससे वर्टिकली अपवर्ड है, चलो मान लो this angle is magnetic field ऐसे यहाँ पर वर्टिकली अपवर्ड है मैग्नेटिक फील्ड, तो ये एंगल यहाँ पे दिया हुआ है theta, theta is equal to 60 degree. Disc की एक्सिस जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ 60 डिग्री पर ओरिएंटेड है। तो ये कहता है magnetic field link with disc, मतलब इस डिस्क के कितनी फील्ड लाइन है एसोसिएटेड एंड लिंक है, उनकी हमें कैलकुलेशन करना है। तो आसान सवाल है, magnetic flux link, link with this area, ये जो एरिया है इसको कितनी मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस कर रही है, तो बी ए यहाँ से कॉस थीटा, आउटगोइंग फ्लक्स है, आउटवर्ड फ्लक्स है, ठीक है ना, जितनी अंदर से जाएगी उतना ही बाहर आ जाएगी। तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से वन अपन पाई यहाँ से रख दो, ठीक है ना, और यहाँ से जो एरिया है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर मतलब 0.2 का होल स्क्वायर, और यहाँ से कॉस 60, तो यहाँ से तुम देखोगे ये पाई ने इस पाई को ख़त्म कर दिया, मतलब 0.04 कॉस 60 साइन 31 बाई टू, मतलब 0.02 यहाँ से इतना वेबर अपना जो फ्लक्स है वो दिखने लगेगा। तो अगर ये इतना वेबर फ्लक्स दिखने लगेगा तो अपना जो सी ऑप्शन है वो वहाँ सही हो जाता है, ठीक ना। तो थैंक यू।